यह रहां आपके सामने दोस्तों निमने लिखित में से कौनसा आंदोलन 1930 में महत्मा गांधी जी के नेत्रत में सुरू हुआ था यह हमसे पूचा गया है आपसन दिये गया है भारत छोणो आंदोलन खिलापत आंदोलन आसायोग आंदोलन सबने अबग्या आंदोलन सो दोस्तों मैं आपको बता दूँ 1930 में आपने सुना होगा एक दांडी यात्रा चली थी कौन से यात्र चली थी भी दांडी यात्रा चली थी जो की कहां से चली थी भी दांडी यात्रा कहां से कहां तक चली थी दोस्तों मैं आपको बता दू दांडी यात्रा जो चली थी वो सावरमती आश्रम से चली थी कहां से चली थी भी सावरमती आश्रम से 322 किलोमीटर कितने भी 322 किलोमेटर यह हम कह सकते हैं 200 मील कितने भी 200 मील दूर दाड़ी तक चली थी यह आत्रा जहां पर मातमा गांदी की नेतरत में यह आत्रा चली थी जो कि इसी से इसी यात्रा से सबने अबग्या अंदोलन की शुरूआ थी ती जो दाड़ी यात्रा थी यह इसी यात्रा से सबने अभग्या अंदोलन की सुरुआ थी ती और दोस्तों मैं बता दूँ यह जो दांडी यात्रा थी सावरमति आस्रम से 322 किलोमेटर था 200 मिल दूर दांडी तक चली थी और जब यह दांडी तक पहुँच गए थे तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह जो दांडी या गए तो टोटल जो अगर आपसे पूछ लिया जाता है कभी-कभी कि दांडी यात्रा में कितने लोग थे तो वो असी थे एक गांधी जी थे और 89 कियाते भी उनके अनुआई थे तो दोस्तो दांडी पहुंचके 80 लोगों ने क्या किया था नमक कानून तोड़ दिया था क्या किया था भी दोस्तो नमक कानून को तोड़ दिया था दांडी पहुंचकर तो यह जो दांडी यात्रा से ही कौनसे आंदोलन की शुरुआत होती भी सबने अभग्या आंधोलन दांडी यात्र है ये कब से स्टार्ट होती है ये 12 मार्च 1930 से դीस से चलती है ब स्वने अभग्या आंधोलन की शुरूवात हो जाती है तो इस question का जो right answer होगा वो option number D हो जाएगा सबने अबग्या आंदोलों दोस्तों और जो अभी मैंने explanation आपको बताया है यह पूरा का पूरा explanation यह देखिए आप देख सकते हैं मैंने नीचे लिखकर रखा है अगर आप नहीं सुन पाए अच्छे से तो इसको देख सकते हैं दोस्तों अब next question यह रहां आपके सामने दोस्तों तो दोस्तों आपको पिछले बाले question का अगर explanation समझ में आया है तो दोस्तों आप class को like कर लिजगा अपने दोस्तों के साथ share करिएगा अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ यह class अच्छी है और इससे हमारे परेक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा important है तो आप इसे like कर सकते हैं share कर सकते हैं और अगर आप channel पे नए हैं तो channel को subscribe भी जरू कर लिजगा दोस्तों ठीक है अब हम इस question को देखने वाले हैं दोस्तों संबिधान की प्रिस्ताबना में संबिधान संसोधन के द्वारा किन सब्दों को जोड़ा गया तो संबिधान की जो प्रिस्ताबना है जिसे हम उद्देश का कहते हैं जिसे हम इंगलिस में प्रियम्बल कहते हैं उसमें संसोधन किया गया तो दोस्तों मैं आपको बता दू अब तक अब तक जो प्रस्ताबना है प्रियेंबल है उसमें एक बार संसोधन हुआ है कितनी बार केवल एक बार संसोधन हुआ है अब तक तब से अभी तक संसोधन नहीं हुआ है दोस्तों इसमें क्या हुआ था दोस्तों प्रस्ताबना में ये संसोधन किया गया था इसमें तीन सब्दों को जोड़ा गया था, कौन-कौन से सब्दों को जोड़ा गया था भी दोस्तों, तीन नय सब्दों को, पंतनेर पेक्ष, समाजवाद और अखंड था, इन तीन सब्दों को प्रस्ताबना में जोड़ दिया गया था, यही संसोदन हुआ था, आप यह समझ लेज प्रिस्ताबना में कितने सब्दों को जोड़ा गया था पंतनिर पेक्ष समाजवाद और अखंड था इन तीनों को जोड़ दिया गया तो दोस्तो इस कोश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा बोतो हो जाएगा ऑप्सन नंबर डी उपर वाले तीनों लेकिन मैं इसके साती बता दूँ यह जो ब्यालिस में संब्दान संसोदन था इसमें एक नया भाग जोड़ा गया था कौनसा नया भाग जोड़ा गया था दोस्तो यह ब्यालिस में संब्दान संसोदन दोस्तो 1976 में हुआ था कब हुआ था दोस्तो मैं आपको फिर से बता दू प्रस्ताबना में एक बार अब तक संसोदन किया गया है में संथा गया था और लागोव दोस्तो इसमें तीन नया भाग में जोड़ा गया था था ठीक है अब दोस्तो हम आगे बढ़ते हैं नेस्ट कोईशन और इस सर्लेटर जो हमारा explanation है यह रहा आपके सामने आप देख सकते हैं दोस्तों अब दोस्तों क्योंकि आपको पता है क्या पता है दोस्तों आज कल क्या चल रहा है भी बर्ल्ड कप चल रहा है क्या चल रहा है भी वर्ल्ड कप चल रहा है तो इसलिए क्या चल रहा है भी तो आप आसानी से कर देंगे तो दोस्तो आपको explanation अगर समझ में आ रहा है तो class को like कर लेज़ेगा अपने दोस्तों के साथ share कर लेज़ेगा क्योंकि आपको पता है दोस्तों हम अगर अपनी knowledge को दूसरों के साथ share करते हैं तो हमारी knowledge बढ़ती है और दोस्तों इसके साथ ही अगर आप channel पर नए है तो channel को subscribe जरू कर लेना है आपको हमारी ऐसी latest video तुरंट पाने के लिए next video तुरंट पाने के लिए दोस्तों तो दोस्तों अब हम देख लेते हैं इस question को हाल ही में ICC ने पुरुष क्रिक्ट बिसकप 2030 के लिए ICC ने पुरुष क्रिक्ट बिसकप जो कि इस समय चल रहा है जो कि 5 October से शुरू हो गया था जो कि हमारे और दोस्तों ये भी बहुत important हो जाता है ये जो 2030 का बिसकप है ये हमारे इंडिया में ही हो रहा है दोस्तों कहा हो रहा है ये जो होश्ट करने वाला कंट्री है वो हमारा कौन सा है इंडिया ही है हमारे इंडिया हमारे भारत में ही ये बिसकप हो रहा है बिसकप 2023 और इसके जो राजदूत नामित किये गए वो है सचिन तेंदूलकर दोस्तों इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं इसके जो ICC है दोस्तो जो हमारा ICC है क्या International हमारा क्या International Cricket Council जो है दोस्तो इसकी जो formation हुआ था दोस्तो बो मैं आपको बता दू इसका जो formation हुआ था वो हुआ था हमारा 15 जून 1909 को कब हुआ था दोस्तो 15 जून 1909 को दोस्तो 15 जून 1909 को इसका formation हुआ था दोस्तो और इसके साथ ही दोस्तो मैं आपको बता दूँ इसका जो headquarter है दोस्तो इसका जो headquarter है वो हमारा कहा है दुबई में है कहा है दोस्तो दुबई में इसका headquarter है दुबई जो की UAE में आती है दोस्तो का है भी UA में यह आती है दुबई यहाँ पे हमारा हैटकॉर्टर है ICC का International Cricket Council का हैटकॉर्टर दुबई में है 15 जून 1909 को इसकी स्थापना ही थी दोस्तो फॉर्मेशन हुआ था और दोस्तो इसके साथ ही कि मैं आपको बता दूं यह जो ICC है इसकी जो Chairman है कोने भी Chairman जो इसके है वह क्ंव है दोस्तों वो है Greg Berclay कौने दोस्तों ग्रेग बार दोस्तों वो है इसके अध्यक्षा चेरम्न दोस्तों इसके साती है को CEO भी पता होने चाहिए क्या भी CEO ICC के पता होने चाहिए CEO जो है वो हमारे है G of Lrds कौन है भी दोस्तों G of Lrds हमारे CEO है ICC के दोस्तों तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ अगर इस से related ICC cricket से related या बिसकप से related अगर कोई question आएगा अब तक का तो आप आप आसानी से कर देंगे दोस्तों तो आगे बढ़ते हैं next question और दोस्तों इसका जो explanation है जैसे कि मैंने आपको बताया ICC का international cricket council 15 June 1909 को इसकी स्थापना हुई थी दुबई में इसका headquarter दोस्तों chairman Greg Barclay है और G of Elardis इसकी कौन है CEO हैं दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं next question दोस्तों अब इसके next question यह रहा आपके सामने दोस्तों जो की important है geography का question है दोस्तों आप देखते होंगे मैंने क्या भी history भी करा दी और polity का भी question करा दिया और current affair का भी question करा दिया दोस्तों अब geography का भी question आ गया तो मैं सारे subject cover कर रहा हूँ क्योंकि आपको पता है general evidence में सारे ही subject आ जाएंगे तो दोस्तों देख लेते हैं अब यह question question number 4 उत्तर पूर्व भारत की seven sisters के अंत्रकत कौन सा राज सामिल है कौन सा राज सामिल है इसके अंत्रकत यह हमसे पूचा गया है दोस्तों कोई दिक्कत नहीं हम बता देंगे तो दोस्तों इससे पहले हमें पता होना चाहिए यह जो seven sisters है ये कौन-कौन से हमारे राज़े हैं तो दोस्तो अभी तो मैं आपको ऐसी बता दूँ हमारा अरोनाचल प्रदेश है नागा लेंड है और मडीपुर है मिजोरम है और इसके इलावा हमारा मेघाले हो गया और तिरपुरा है और असम ये जो हमारे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ ये हमारे सेवन सिश्टर में कहलाते हैं उत्तरपुर्व के जो राज़े हैं ये सेवन सिश्टर कहलाते हैं तो दोस्तो इसके अकॉर्डिंग आप इसका आंसर दे सकते हैं रहो नाचर प्रदेश हमारे seven sister में आता है असम seven sister में आता है मिजोरम seven sister में आता है दोस्तो लेकन पश्च्चम बंगाल जो है वो seven sister के अंतरगत नहीं है तो यही हमारा के हो जाएगा right answer हो जाएगा और साथी दोस्तो यह जो seven sisters हैं मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ, क्या करता हूँ भी, मैप में आपको अच्छे से दिखा देता हूँ, कि हमारे जो सेवन सिश्टर जो राज हैं, वो कौन-कौन से हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह जो हमारा तिरपुरा है यह हमारा सेवन सिश्टर में आ गया हम कह सकते हैं मतलब यह हमारा पूरा यह हमारा क्या है पूरा यह जो है यह हमारा क्या है सेवन सिश्टर राज कहलाते हैं अरुनाचर प्रिदेश हो गया असम हो गया वही बहने कहलाते हैं दोस्तों ठीके दोस्तों तो आप समझ सकते हैं मैंने आपको मैप में भी दखा दिये उत्तर पूर्व में यह हमारी उपर उत्तर साइड और इधर पूरव साइड में हैं तो इनको हम क्या कहते हैं उत्तर पूर्व की सेवन सिश्टर कहते हैं दोस्तों ठीके पिर्षन नमबर पांच देख लेते हैं दोस्तों बर्स 2013 में फिजियोलोजी या मेडिसन जिसे हम चिकत सा कहते हैं में नोबल प्रुषकार किसे मिला है कैटालिक कैरिकों डिरिव बिसमेन ए और बी दोनों या इन में से कोई नहीं दोस्तों तो दोस्तों मैं आपको बता दू इससे पहले की आप बताएं कि फिजियोलोजी और मेडिसन में नोबल प्रुषकार किसे दिया गया है मैं आपको बता दूँ जो दोस्तों हमारा नोबल प्रुषकार है तो दोस्तों इसका जो आंसर है बहुत senza उस हो जाएगा हमारा ए और बी दोनों कौनसा हो जाएगा भी और B दोनोंі option हो जाएगा option number C लेकिन इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूँ ये जो nobel prize है ये jो nobel prize जो है दोस्तों ये जो nobel prize है ये कब से start होए थे तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ ये jy nobel prize है ये पहली बार कब दिए गए थे ये दिये गए थे 10 दिसंबर 1901 को ये दिये गए थे पहली बार पहली बार ये कब दिये गए थे 10 दिसंबर 1901 को ये पहली बार नॉबल प्राज दिये गए थे और किसकी याद में दिये गए थे ये दोस्तों 1901 से हमारे नॉबल प्राइज मिलने स्टार्ट हो गए थे अब दोस्तों क्योंकि हमारे लिए 2030 चल लगी तो 2030 में जो नॉबल प्राइज मिलने हैं जिन जिन को इसकी घोंशना हो गई है actually किसे मिलेंगे किसे मिलेंगे यह होना चाहिए किसे मिलेंगे तो दोस्तों इसकी घोंशना होगे यह लेकिन 10 December को बाटे जाएंगे और इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह जो Novel Prize है इन मेंसे मैं आपको बता दूँ Physics, Chemistry और हमारी Medicine और हमारा Literature इसके अलाब़ दोस्तों मैं आपको बता दूँ Economic Economic Science इन पांचों का जो Novel Prize मिलता है यह Sweden में मिलता है कहां मिलता है भी दोस्तों? Sweden, Stockholm, Sweden में यह Prize दिये जाते है इसके अलाब़ जो सांती का पीस का है, जो सांती का Novel Prize है, यह Norway में दिये जाता है कहां दिये जाता है? Norway में दिये जाता है तो दोस्तों यह भी आपके लिए Important हो जाता है अब दोस्तों यह Novel Prize जो है इनको हम ट्रिक से देख लेते हैं यह क्या क्या ट्रिक हो सकती जिससे कि हम आसानी से याद कर सकें दोस्तों, यह क्या भी Physiology अर्थात Medicine का है तो यह किस-किस को मिला है? Catalin, Carrico और Derubis Man को मिला है तो दोस्तों आपको पता होगा Bis, जो कि हमारा क्या होता है? Hindi में जो Poison होता है Hindi में जो Poison होता है हम उसको Hindi में क्या कहते है? Bis कहते हैं दोस्तों क्या कहते है? Bis कहते है तो अगर किसी व्यक्ति अर्थात Man को, अगर किसी Man को किसी व्यक्ति को अगर Poison उसने पी लिया है तो उसके लिए हम क्या करेंगे? उसे Medicine देंगे, दवाई देंगे क्या देंगे? Medicine देंगे किसमें रखके देंगे भी केटली में रखके देंगे किसमें केटली में रखके हम क्या देंगे भी मेडिसिन देंगे किसको भी बिस मैन जिसने बिस पी लिया है मैन ने जिस मैन ने क्या पी लिया भी बिस पी लिया है उसे हम कैटली में रखके कह देंगे medicine इस ट्रिक से आफ याद रखते हैं रख सकते हैं कि medicine का यह novel price है और this means this means this matter cataly में रखके दभाई देंगे क्या होगे हुगे cataly cataly तो इसे हम दभाई देंगे medicine में तो यह क्या होजाएगा Drew Bishman तो इस trick से आप दोस्तो आसानी से इसे याद कर सकते हैं और इसे कभी नहीं भूलेंगे अगर exam में आ जाएगा तो आप आसानी से कर देंगे दोस्तो अब इसके अलाब हम और भी जो novel prize दिये गए हैं वो हम सब देख लेते हैं दोस्तो एक बार तो दोस्तो यह आगे फिजिक्स का तो फिजिक्स का हम कैसे याद करेंगे दोस्तो फिजिक्स का आप ऐसे याद कर सकते हैं कि भी फिजिक्स पीकर आप इस टैप से याद कर सकते हैं दोस्तो फिजिक्स पीकर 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 फिजिक्स को पी गया और फिजिक्स पीकर फिजिक्स को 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 पीकर फिजिक्स क को मिला है और फेरे से फेरेंक क्रोज को मिला है और एनी से एनी एल हीलियर को मिला है इससे दोस्तों आप आसानी से याद रख सकते हैं फिजिक स्पीकर फेरे लिए एनी ने इस ट्रिक से आप फिजिक का नौल पिराज आसानी से याद कर सकते हैं दोस्तों अब इसके बाद हम कैसे याद करेंगे ये भी हमें बता देता हूँ दोस्तों तो chemistry का हमें याद करेंगे कैसे भी LXC हम इस टैप से याद करेंगे LXC रसीली महंगी लाई LXC ने क्या किया LXC रसीली महंगी लाई क्या भी रसीली महंगी लाई जो LXC है वो क्या है एक लड़की है उसने वो क्या रसीली मैंगी लाई क्या लाई भी दोस्तों रसीली मैंगी लाई तो दोस्तों आप इससे याद कर सकते हैं एलेक्सी केमिस्ट्री में रसीली मैंगी लाई थी आलेकषी जो है वह रसीली मैंगी लाई तो chemistry की जो non-price प्राप्त करता जो है उनके नाम क्या है एलेकषी से आप याद रख सकते हैं एलेकषी आई एलेकषी आई इकीमो और दूसरा रसीली से आप याद कर सकते हैं लूईe रसीली से आप लुई से याद कर सकते हैं मेंगी से और मौंगी मेंगी से मौंगी जी बवेंटी इसको याद रख सकते हैं दोस्तो तो आसानी से आप याद कर सकते हैं दोस्तो एलेक्सी के लाई एलेक्सी रसीली मेंगी लाई दोस्तो एलेक्सी के लाई रसीली मेंगी लाई तो इससे आप chemistry के आसानी से याद कर सकते हैं दोस्तो इसके बाद आते हैं भी medicine के medicine के मैंने आपको बता दिया और कोई बेक्ती किसी बेक्ती ने क्या पी लिया है बिस पी लिया है दोस्तो तो उसके लिए कह दी जाती है medicine दी जाती है और medicine जो हम देंगे वो किसमें रखे देंगे केटली में रखे देंगे तो इससे Katalin Kariko और Drew Bisman होगे medicine वाले दोस्तों चिक्सा वाले होगें अब दोस्तों literature अथा सांती वाला हम देख लेते हैं सायत बाला देख लेते हैं साहत का जॉन फोसी को मिला है, यह हम कैसे याद करेंगे दोस्तों, सत्त अगर नहीं बोलोगे, तो जान फस जाएगी, अगर सत्त नहीं बोलोगे, तो आपकी जान फस जाएगी, या आप यह कह सकते हो, साहत में जान फस गई, क्या है भी, साहत में जान फस गई, साहत में जान फस गई तो इससे जॉन फॉसी साहित में जॉन फॉसी मतलब साहित में जान फस गई इससे आप याद रख सकते हैं साहित में जो मिला है वो जॉन फॉसी को मिला है दोस्तो ठीक है दोस्तो अब देख लेते हैं सांती में अब सांती कई मिली भी नर्गेस को क्या मिल गई भी सांती मिल गई इस दोस्तों आपको पता है जो होता है वो कैसे पैसों से लें दिन पैसों वाली मतलब कहीं सब्जेक्ट होता है पैसों का मैनेजमेंट कैसे किया जाता है यह होता है गोल्ड सिल्वर सब कुछ डायमेंट वाला यह सब पैसे वाली चीज़े महगी महगी चीज़ें तो यह सब महगी महगी चीज़ें को manage करना किसके अंद्गत आता है भी अर्थसाज सर्थाज economic के अंद्गत आता है तो यह gold से आप याद रख सकते हैं भी gold की बात आ रही है तो यह तो economies related बात है भी क्या भी और gold वाली बात आ रही है तो यह economies related बात है दोस्तो तो economics का आप इससे याद कर सकते हैं golden gold से economy आपको याद आने चाहिए claudia golden इस type से आप याद कर सकते हैं दोस्तो अब बढ़ते हैं हम आगे दोस्तो अब आगे बढ़ते हैं next question देख लेते हैं दोस्तो भारत से संबंदित नहीं है यह हमसे पूछा गया दोस्तो अब रहाई बढ़ते हैं दोस्तो आपको बता दू है इसका जो vaccine number a है यह भंप नाटियम यह जो भरत नाटियम सास्थ्री नरत है यह कहां के भी बढ़त यह दोनो के दोd都 watu यह मारे उत्तर भारत का हें कहां कहाँ इसका जो राइट अंसर हो बोते ये हो जाएगा option C हो जाएगा क्योंकि आपको पता है दक्षिन भारत का से संबंदित नहीं है मतलब तमिलाडू और केरल ये तो भी दक्षिन भारत में आते हैं तो कथक ही हमारा क्या हो जाएगा बिल्कुल right answer हो जाएगा क्योंकि कथक उत्तर भारत से रिलेट करता है सास्त्री नरत है उत्तर भारत का तो option C क्या हो जाएगा इसका बिल्कुल right answer हो जाएगा इसके साथी दोस्तों मैं आपको बता दूँ इसका जो right answer हो गया वो तो option C हो गया इसके साथ ही दोस्तों यह जो सत्रिया है जो हमारा सत्रिया नरत है वो असमसी बिलॉंग करता है सत्रिया असमसी बिलॉंग करता है जो कुछी पोड़ी है दोस्तों वो हमारा आंधरप्रदेश से बिलॉंग करता है और दोस्तो जो 6 है वो हमारा जारखंट से बिलॉंग करता है तो दोस्तो ये भी आपको पता होना चाहिए अब देख लेते हैं दोस्तो इस एक्स्प्लेनेशन ये रहा आपके सामने अब दोस्तो नेस्ट कोस्टन देख लेते हैं और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करिएगा ठीके दोस्तों अब देख लेते हैं एक कोश्चन 108V भारती बिग्यान कांग्रेस का आयोजन कहा हुआ तो जो 108 भी भारती बिग्यान कांग्रेस है इसका जो आयोजन हुआ है दोस्तो ये तो हुआ है नागपुर महाराष्ट में कहा हुआ है दोस्तो नागपुर महाराष्ट में इसके साथ में ही दोस्तो मैं एक additional आपको जानकारी दे दूँ 108 वी के बाद 109 वी होने वाली है 109 वी Indian Science Congress होने वाली है ISC होने वाली है तो 109 वी जो होने वाली है ये कहा होने वाली है दोस्तों ये Lovely University आपने सुना होगा Lovely Professional University जो की पंजाब में है जो की कहा है भी दोस्तों पंजाब में है तो यह 109 मा जो Indian Science Congress जो होने वाली है भारती बिग्यान Congress जो 109 नंबर की होने वाली है बो होने वाली है लबली Professional University पंजाब में होने वाली है दोस्तो यह भी आपको याद रखना है तो दोस्तो अब आगे बढ़ते हैं next question ठीक है दोस्तो यह रहाँ आपके सामने दोस्तो चीनी विद्धुआन हैंसोंग ने किस इस्थान पर बहुत धरम ग्रंतों का अध्यन किया दोस्तो यह question है बहुत अच्छा question है दोस्तो इसका तो direct मैं आपको answer बता दूँ जो चीनी विद्धुआन हैंसोंग जो थे यह दोस्तो मैं आपको बता दू हर्षबर्धन के सासंकाल में आयते किसके सासंकाल में आयते हर्षबर्धन के सासंकाल में आयते तो जो चीनी विद्धुआन जो हैंसोंग थे वो दोस्तो हर्षबर्धन के सासंकाल में आयते लेकिन एक कब आयते तो दोस्तो मैं आपको बता दूँ यह 15 बरसों तक हमारे देश में रहते कितने बरसो और पंद्रा बर्सों तक रहे थे और इन्होंने एक अपना क्या लिखा है यात्रा ब्रतांत लिखा है पूरा पूरी जानकारी दी है यात्रा की जो ग्रंत है वो क्या है siu ke, क्या है वही दोस्तो siu ki, siu की 갑자기 नाम का एक, इनका यात्रा ब्रतांत है उसमें इन्होंने सब कुछ अपनी यात्रा भ्रमन लिखाए यात्रा का पूरा भ्रमन लिखाय हुआ है दोस्तों और दोस्तों इन्होंने बौध गरंटों का जो अध्यन किया था वो किया था विजय बाड़ा में दोस्तों इसका जो right answer हो जाएगा option D हो जाएगा तो यह हर्षपर्दन के सासनकाल में 629 ESB में आये थे और उन्होंनों बहुत धरम गिरंतों का अध्यन किया था विजय बाड़ा में दोस्तों और क्या हुआ था भी यह 15 वर्षणों तक हमारे देश में रहे थे फिर अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों इस से related जो explanation है यह रहां आपके सामने अब दोस्तों देख लेते हैं question number 9 तो दोस्तों इसके सारे options देखने के लिए हम क्या कर लेंगे थोड़ा सा question को छोटा कर लिया हमने क्या कर लिए भी दो दोस्तों question को थोड़ा छोटा कर लिया अब देख लेते हम दोस्तों तो निमनी लिखित में से कौन सा तत्व बेकिंग पॉडर के राजसानिक संग्टन में नहीं होता है हमसे क्या पूंचा भी नहीं होता है यह हमसे पूंचा गया दोस्तों तो दोस्तों मैं आपको बता द sodium hydrocarbonate एक हम देख सकते हैं यह गया हमसे पूंचा सोडियन नहीं तो और हमसे पूंचा यह तो सोडियन तो अप्सन हो नहीं सकता यह तो है और हाइडोजन ओगा गया और सोडियन यह है इसके अलावा दोस्तों carbonate यानि carbon भी है लेकन nitrogen नहीं है तो nitrogen ही हमारा क्या हो जाएगा विल्कुल right answer हो जाएगा इस question का दोस्तो ठीक है दोस्तो तो आगे बढ़ते हैं next question next question जो दोस्तो है वो यह रहां आपके सामने दोस्तो next question यह रहां आपके सामने दोस्तो फरीद खान को किस बर्स सेरसहां की उपादी से सम्मानित किया गया था तो जो फरीद खान थे उनको किस बर्स सेरसहां की उपादी से सम्मानित किया गया था यह हमसे पूचा गया तो दोस्तो मैं आपको बता दू यह फरीद खान जो है ये जो फरीद खान जो हुआ करते थे इन्होंने क्या किया था चौसा का युद्ध लड़ा था कौन सा एक चौसा का युद्ध लड़ा था किसके साथ लड़ा था भी दोस्तो ये चौसा का युद्ध 26 जून कब हुआ था भी दोस्तो 26 जून 1549 को हुआ था Faird Khan bijayan प्राफ्त हो गया जब विजय प्राफ्त हो गया तो इस ह surf合 में इस ही में इन्होंने शेर सहांगी उपादी को धारान कर लिया और इस से इन्हें संभानत किया गया था तो kई जुन 24Na 149 के योदिसे अर्थार 1549 में ने सेर सहां की उपादी से सम्मारत किया गया था तो option D क्या हो जाएगा बिल्कुल right answer हो जाएगा इस question का दोस्तों और इस तरे लिटर जो explanation है वो दोस्तों यह रहां आपके सामने अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आपको क्या करना है लाइक और अगर आपको अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ भी सेर करना चाहिए क्योंकि आपको पता है दोस्तों के साथ सेर करने से हमारी knowledge क्या बढ़ती है हमारी knowledge बढ़ती है और दोस्तों इसके स अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपको क्या करना है भी चैनल को क्या कर लेना भी सब्सक्राइब कर लेना है सबसे पहले आपको क्या करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर आप चैनल पर नए है तो क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो हमारी सारी वीडि